नए podcast में फिर से स्वागत है। पिछले भाग के अंदर हमने स्वभाव से आपकी पहचान कराते हुए मैंने आपको सात में से दो पेयर ऑफ भाव लिए थे जिनके बारे में मैंने आपसे बात की थी। कौन कौन से थे वो सात? काम, क्रोध, मोह, लोभ, भय, ईर्ष्या और घृणा। इसमें से हमने दो दो पेयर लिए थे, काम और निष्काम वाला पेयर लिया और क्रोध और शांत वाला एक पेयर लिया जिसको हम कवर चुक, कर चुके हैं। So let's move on to the third one which is मोह। इसकी शुरुआत मैं एक कहानी सुना के करता हूँ आपको। ये कहानी आ, स्कूल के अंदर मैंने पढ़ी थी, छठी या सातवीं क्लास के अंदर थी, लेकिन आज भी वो कहानी याद है। तो जब मैंने ये मोह को कवर करने के बारे में सोचा तो I wanted to related it with a story, तो मेरे दिमाग में इंस्टेंटली वो स्टोरी आई, नेट के ऊपर अवेलेबल है। स्टोरी का शुरू का हिस्सा जो रेलेवेंट है वो मैं पढ़ के आपको सुनाऊंगा एज इट इज़, और बाद के हिस्से को मैं थोड़ा फासन अप करके करूंगा ताकि समय ज़्यादा ना लगे। तो लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट कहानी है। कहानी का नाम है हार की जीत, और राइटर जो थे इसके सुदर्शन राइटर थे, और छठी सातवीं आठवीं क्लास के अंदर जो भी थी वो थी। आप इसको हार की जीत करके डालोगे तो ये आपको गूगल पे मिल जाएगी। तो कहानी का शुरू का हिस्सा ऐसा है कि जैसे माँ को अपने बेटे और किसान को अपने लहलहाते खेत देखकर जो आनंद आता है, वही आनंद बाबा भारती को अपना घोड़ा देखकर आता था। भगवत भजन भजन से जो भी समय बचता, यानी भजन वजन करने के बाद बाबा के पास जो भी समय बचता था, वह घोड़े को अर्पण कर देते थे। घोड़ा एक्चुअली था ही बहुत सुंदर, बड़ा बलवान, उसके जोड़ का घोड़ा सारे इलाके में ना था, और बाबा भारती उसे सुल्तान कह के पुकारते थे। उनके अपने हाथ से खर हरा करते, यानी खाना वाना खिलाते, खुद दाना खिलाते और देख देख के प्रसन्न होते थे। बाबा भारती ने रुपया, माल, जमीन आदि सब कुछ छोड़ दिया था, यहाँ तक कि उन्हें नगर के जीवन से भी घृणा थी, और अब गांव के बाहर एक छोटे से मंदिर में रहते थे और भगवान का भजन करते थे। और कहते क्या थे कि मैं सुल्तान के बिना नहीं रह सकूंगा। उन्हें ऐसी भ्रांति सी हो गई थी और वो उसकी चाल पर लट्टू थे जो सुल्तान की, और कहते कि ऐसे चलता है जैसे मोर घटा को देखकर नाच रही हो। और जब तक संध्या समय पर सुल्तान पर चढ़कर आठ दस मील का चक्कर ना लगा लेते उन्हें चैन ना आता। ये एक स्टोरी का एक पार्ट जो बेसिकली डिफाइन कर रहा है कि एक ऐसे आदमी की कहानी जिसने सब कुछ छोड़ दिया, लेकिन अब उसके पास घोड़ा है जिससे उसका मोह बंधा हुआ है। और आ, मोह और प्रेम में बहुत फर्क है। यहाँ पे हम ये वर्ड यूज नहीं कर रहे कि उनका प्रेम है। प्रेम क्या होता है वो बिल्कुल एंटायरली डिफरेंट होता है। और ये अक्सर ये जो है हम बहुत कंफ्यूज हो जाते हैं इस चीज़ के अंदर कि मोह को हम प्रेम बोल देते हैं कि हमारा बच्चों के प्रति मोह है। मोह एक अलग चीज़ है। मोह एक अंग्रेजी का जो वर्ड है पॉजेसिवनेस, उस पर ज़्यादा एप्लीकेबल है।
कि आप उस पर अधिकार जमाते हो, आप उसके मालिक हो जाते हो। जैसे इस कहानी में अभी तक में बाबा भारती का एक घोड़ा है, उनका उनके प्रति मोह है और मोह में वो मालिक बने हुए हैं उसके। तो कहानी आगे बढ़ती है कि उसी इलाके के अंदर, अब मैं अपने आप इसको शॉर्ट करके सुना रहा हूँ कि एक डाकू होता है, डाकू खड़क सिंह होता है, तो उसके कानों तक भी ये बात पहुँच जाती है कि ऐसे ऐसे करके एक बहुत शानदार बलवान बढ़िया घोड़ा बाबा भारती के पास है। तो बाबा भारती के पास आता है और आके उस घोड़े को देखता है, बाबा भारती के साथ बातचीत करता है और बाद में बाबा भारती को बोलता है कि ये घोड़ा मुझे दे दो। बाबा भारती बोलते हैं कि ये घोड़ा तो मैं दे नहीं सकूँगा, मैं इसके बिना जी नहीं सकता। तो वो कहता है ये घोड़ा तो मैं लेके रहूँगा। अब वो चला गया। अब वो चला गया, इसके बाद बाबा भारती की रातों की नींद गायब हो जाती है। रात रात बैठ के चौकीदारी करते हैं कि कहीं वो घोड़ा खींच के ना ले जाए खड़क सिंह। कई दिन गुजर जाते हैं और खड़क सिंह का कहीं अता पता नहीं होता, बात आई गई हो जाती है। तो एक दिन अपना घूमने निकलते हैं, घूमने निकलते हैं तो एक दो मील दूर की तरफ निकले होते हैं, तो सड़क किनारे उनको एक गरीब आदमी बैठा हुआ दिखता है। जो गरीब आदमी उनको बोलता है कि मुझे नगर जाना है, तो मुझे नगर तक छोड़ दो तो आपकी बड़ी कृपा होगी। तो बाबा भारती को उस पर दया आ जाती है। दया आने से वो उसको अपने घोड़े पे बिठा देते हैं और लेके चलने लगते हैं। तो थोड़ी देर में वो झटका देता है, लगाम बाबा भारती के हाथ से छूटती है और पता चलता है कि वो गरीब के वेश में खड़क सिंह था जो घोड़ा लेके भाग गया। और मैं सच कह रहा हूँ, ये कहानी बहुत रेलेवेंट है। ऐसी कहानियाँ जो पढ़ाई जाती हैं ना, स्कूलों में पढ़ाई जाती हैं, उस वक्त बच्चों का बुद्धि उतनी परिपक्व नहीं होती कि वो उसके डेप्थ को समझ सकें, ना ही टीचर ऐसे होते हैं कि जो उसकी डेप्थ को समझा सकें। लेकिन ऐसी कहानियाँ ऐसे वक्त में पढ़ाई जानी चाहिए, मेरे हिसाब से आईआईएम में पढ़ाई जानी चाहिए, जब आपको जीवन की समझ हो। तो अब यहाँ पे सिंबॉलिक तौर के ऊपर जो बेसिकली बात है कि आपका किसी भी चीज़ से मोह हो, किसी भी चीज़ के ऊपर आप मालिकाना हक बना के रख लो, कैसी भी चीज़ के ऊपर पॉजिटिवनेस हो, लेकिन एक दिन आता है जब वो पॉजिटिवनेस आपके हाथ से खिंची जाती है, चली ही जाती है। जैसे रेत को अगर आप हाथ में जितना जोर से पकड़ के रखोगे, रेत को आप पकड़ नहीं सकते, वो हाथ में से फिसल जाएगी, निकल जाएगी। अक्सर हम रिश्तों पे ये गलती करते हैं, अक्सर ये गलती करते हैं। इसको भूल जाओ कि बाबा भारती है घोड़ा। किसी भी परिवार में, किसी भी रिश्ते के अंदर देखो, अगर हम में से कोई एक भी पॉजिटिव है, से पति पत्नी, उनमें से कोई भी एक जना पॉजिटिव है ना, और वो आप, आपका मालिक बन के बैठ जाता है, पत्नी हो या पति हो, तो दूसरे का जीवन हराम हो जाता, जीवन नरक बन जाता। सिमिलरली ये गलती हम अक्सर करते हैं कि अपने बच्चों को अपनी बपोती मान लेते हैं, उनके मालिक बन के बैठ जाते हैं। एक स्टेज तक बच्चों को एक वैल्यू सिस्टम देना, संस्कार देना, उनको पढ़ाना लिखाना, ये आपका जिम्मेवारी है, ये आपको करना चाहिए, क्योंकि आप उनको इस दुनिया में लाए हो।
लेकिन the moment they become independent आपको उनको छोड़ देना चाहिए, उनके ऊपर पॉजिटिव नहीं होना चाहिए। लेकिन होता नहीं है। मैं पीछे एक टीवी के ऊपर ऐड देख रहा था, एक इंश्योरेंस कंपनी की कोई ऐड थी जिसके अंदर बाप और बेटे की ऐड थी। बाप 80 साल का है, उसका बेटा 60 साल का है, और 60 साल का बेटा आके बाप को कह रहा है कि मुझे कुछ पैसे चाहिए। अब वो मांग रहा है इंश्योरेंस के लिए, लेकिन बाप जो है वो उसको बोल रहा है कि हाँ उड़ाओ उड़ाओ पैसे उड़ाओ, तुम्हारा तो आज तक तुम उड़ाते ही आए हो, सिनेमा देखो जाके और जो है मिठाइयाँ खाओ, ये करो वो करो। तो ये ऐड है, तो जिसमें वो अपनी तरफ से एक रिश्ता दिखा रहे हैं कि जो यहाँ पे बाप की कितनी इज्जत कर रहा है। मैं ये बोल रहा हूँ कि दिस इज द पॉजिटिवनेस कि 80 साल की उम्र में भी हमारे यहाँ पे माँ बाप 60 साल के लड़के को भी पकड़ के बैठे होते हैं क्या सही है और क्या गलत बताने के लिए। कहानी को आगे बढ़ाते हैं। अब खड़क सिंह घोड़ा लेके चला गया। तो जब घोड़ा लेके जब भाग रहा था तो बाबा भारती ने उसको वापस बुलाया कि एक मिनट आ। तो उसने वापस आया, उसने बोला कि जो है कि बाबा भारती घोड़ा नहीं दूंगा आपको। कहता मुझे लेकिन एक चीज़ मांगनी है तेरे से, तो कुछ भी मांग लेना, घोड़ा नहीं मांगना, ये तो नहीं दूंगा, ये तो मेरा हो गया ये। तो घोड़ा मैं मांग भी नहीं रहा, घोड़ा तू ले जा, आज से घोड़ा तेरा हो गया, लेकिन ये घटना किसी को बताना मत, किसी को मत बताना कि जो है कि ये जो हुआ अभी। तो वो बड़ा हैरान हुआ खड़क सिंह कि घोड़ा नहीं मांग रहे तो ये घटना किसी को क्यों नहीं बतानी। तो बाबा भारती ने बोला कि जो है अगर लोग इस घटना को सुनेंगे तो लोग गरीब पे विश्वास करना बंद कर देंगे। बहुत रेलेवेंट बात है, बहुत रेलेवेंट बात है। ऐसी कहानियां सीधी सीधी इतनी डेप्थ होती है। दो ये बात अलग है कि स्कूल वाले लेवल के ऊपर हम इसका मीनिंग सिर्फ यही निकाल लेते हैं कि किसी का कभी ट्रस्ट नहीं ब्रेक करना चाहिए, जो कि बहुत सही है। लेकिन कहानी इससे आगे बढ़ रही है जहां पे ये दिखा रही है कि बाबा भारती उसी वक्त मुक्त हो गए। द मोमेंट जो है बाकी चीज़ों से जीवन में मुक्त हो ही रखे थे, लेकिन जो उनकी पॉजिटिवनेस थी या जो मोह था, जो पकड़ थी, जो मालकाना था, द मोमेंट किसी ने उसको खींचा तो ऐसा था जैसे किसी ने झटका दिया और उनको ये एहसास दिलाया कि बस ये नहीं करना, this is the cause of your misery, यही आपकी दुख का कारण है कि जो इतने दिन रात को आप सोए भी नहीं थे। अब खड़क सिंह ने कहा ठीक है जी, और खड़क सिंह चला गया। बाबा भारती उस दिन वापसी बड़े मस्त आए, आके और अपना बिल्कुल बेफिक्र होके अपना जो अपना सोए। इतनी गहरी नींद उनको, इतनी बढ़िया नींद कभी आई नहीं थी। और आ, कहानी का एंड ये कहता, रात को चार बजे जब खड़क सिंह ने जाके जब उस बात पे विचार किया तो उसका मन विचलित हो गया, उसको अच्छा नहीं लगा। और वो रात को चार बजे वापस जब घोड़ा लेके वापस आया तो देखा गेट खुला पड़ा, अब कोई रक्षा करने वाला नहीं। उसी गेट पे बैठ के बाबा भारती लठ लेके बैठा रहता था, तो आज कोई भी नहीं है, वो घोड़ा छोड़ के चला गया। अगले दिन जब मुंह सवेरे जब चार बजे के आसपास बाबा भारती उठे और वो जब चल के जा रहे थे तो उन्होंने अस्तबल की तरफ देखा भी नहीं, क्योंकि उनको अब मोह मोह खत्म हो गया था। ये बहुत इंपॉर्टेंट है ये देखना कि मुक्त हो चुके थे वो। तो लेकिन घोड़े ने मालिक की चाप पहचान ली और वो हिन हिना के आया। अब फिर वापस ये कि जहाँ कहानी एंड हो रही है, बहुत इंपॉर्टेंट है कि बाबा भारती गए, उनकी आंखों में खुशी के आंसू आए और उन्होंने उसको गले से लगाया और वहाँ कहानी एंड हो जाती है। अब ये रिश्ता बिल्कुल अलग हो गया। ये बताने की कोशिश ये है कि एक ही रिश्ता कभी जो है अपने ही बच्चों में अपने अप्लाई करके देखना, जिसको आप पॉजिटिव मानते हो, द मोमेंट आप उनको मुक्त करते हो तो उनके प्रति जो आपका प्रेम भाव है वो बढ़ जाता, अपने आप ऑटोमेटिकली बढ़ जाता। तो ये बस इससे ज़्यादा मैं इसको एक्सप्लेन नहीं करूँगा कि मोह is possessiveness, it leads to it's a negative emotion, ये रिश्तों को सड़ाता है। तो और जो इसका जो इसको अगर मोह को कम करते चले जाएंगे, हम जीरो की तरफ लेते चले जाएंगे, तो भाव आ गया मुक्त भाव, जहाँ पे बिल्कुल कोई मोह नहीं है, आपने किसी चीज़ के ऊपर कोई पकड़ नहीं बना रखी, आपने हर चीज़ को छोड़ रखा है और आपके आसपास के लोगों की जो जो सांस लेने की जो कैपेसिटी होती है वो बढ़ जाती है, लोग उन्मुक्त हो जाते हैं, लोग ज़्यादा खुश हो जाते हैं आसपास के माहौल में। तो बस इससे इतना ही मैसेज मिलता है। And let us move to next. उससे पहले आप uh, अपने आप को ज़ीरो टू टेन के बीच में रेटिंग दे दो कि चाहे uh, वस्तु हो, व्यक्ति हो, मतलब मैं एग्जांपल इस बेसिस के ऊपर है कि मैंने ऐसे घर देखे हैं जिनके अंदर लोगों ने बुक की शेल्फ की ढेर लगाया हुआ होता है, किताबें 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 किताबें, और मुझे नहीं लगता उतनी किताबें उन्होंने पढ़ी भी होती हैं, लेकिन अगर उनसे आप कोई किताब मांगो तो उनको उसको छोड़ने में दिक्कत आती है। ये किताब पे नहीं, किसी भी चीज़ पे एप्लीकेबल है। सो आ, आपका चीज़ों के प्रति, व्यक्तियों के प्रति आसपास कितना मोह है और कितने आप मुक्त हो, मोह मुक्त भाव वाले हो, इसके ऊपर ज़ीरो से टेन पे रेटिंग करो। अब इससे अगला जो भाव आता है तो जो है लोभ, लालच और greed, ये जो है इससे अगला भाव है। तो इसके ऊपर एक कहानी सुनाता हूँ मैं आपको कि एक बार एक राजा था और एक दिन वो अपने महल से सुबह सुबह निकला और बड़े खुशनुमा माहौल के अंदर निकला। जैसे होता है ना, किसी किसी दिन हम सुबह उठते हैं तो हम बहुत खुश होते हैं। तो उठ के जा रहा था, सड़क के किनारे एक भिखारी बैठा था। तो राजा जैसे मूड में था, उसने भिखारी को बोला कि मांग, क्या मांगता है, आज जो है मेरा दिल खुश है और मैं कुछ देने के मूड में हूँ। भिखारी ने उसकी तरफ देखा, प्रॉमिस ऐसा करो जो आप पूरा कर सकते हो और वरना मत करो। तो मुझे तो खाली ये जो मेरा कटोरा है ये अगर भर दो, अगर भर सकते हो तो बस, इससे ज़्यादा प्रॉमिस कुछ नहीं चाहिए, बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं है मेरी। तो राजा ने उसकी तरफ देखा, उसने कहा तू मुझे जानता नहीं, मैं राजा हूँ और तेरे को जब बोला कि कुछ भी मांग ले तो तू एक छोटा सा कटोरा दिखा रहा है और उसमें भी मेरे को ऐसे बोल रहा है जैसे अगर प्रॉमिस मैं कर रहा हूँ तो उसको मुझे पूरा करना चाहिए। असिस्टेंट को बोला कि ये इसका जो कटोरा जो है ना वो सोने की मुद्राओं से भर दो। अब स्टोरी से इसकी जो है वो भिखारी वो सोने की मुद्रा आई और जैसे ही वो कटोरे में डाली तो कटोरे में डलते ही कटोरा खाली, और मंगाई गई, और डाली गई, और मंगाई गई, और डाली गई। अब धीरे धीरे जो है वो उसकी कटोरी में डाले चले जा रहे हैं कटोरे में, और वो जो है वो खाली हुए चले जा रहा है और भीड़ जमा हो गई। अब क्योंकि जिद वाली बात ये थी कि भिखारी ने राजा से प्रॉमिस लिया था कि उसको कटोरा भरना है, तो अब राजा आया, राजा तो पीछे भी नहीं हट सकता, वो भरे जा रहा है, भरे जा रहा है और धीरे धीरे करके शाम तक सारा खजाना खाली हो गया और पब्लिक खड़ी हुई देख रही है कि आगे क्या होगा। ऑब्वियसली राजा को समझ में आ गया कि कोई साधारण भिखारी नहीं है और उसने उसके पैर पकड़ लिए और उससे पूछा कि भाई ये मतलब मुझे मुझसे गलती हो गई, दम्भ आ गया, मेरे में अहंकार आ गया, वो जो है ये, बट इसके पीछे स्टोरी है क्या, मतलब क्या कहानी है? भिखारी ने बोला कि कोई स्टोरी नहीं है, ये जो कटोरा जो मैंने बनाया हुआ है ये आदमी की खोपड़ी का बनाया हुआ है और ये आदमी की खोपड़ी ऐसी है कि इसके अंदर इसको जितना देते चले जाओ कभी पूरा नहीं होता। बस यही है greed की डेफिनेशन या लोभ की डेफिनेशन, कि लोभ उस चीज़ को बोलते हैं कि जितना देते चले जाओ आप कभी पूरा नहीं होता। एक बहुत ही मशहूर अंग्रेजी फिल्म थी, हॉलीवुड की फिल्म थी वॉल स्ट्रीट करके, और जिसका हीरो जो है वो माइकल डगलस है जो बहुत फेमस है। और उसका उस फिल्म में ना एक बहुत मशहूर डायलॉग है कि greed इज गुड। वो नेचुरली स्टॉक मार्केट के बैकग्राउंड पे बनी हुई है फिल्म, और किसी भी अगर स्टॉक मार्केट वाले आदमी से बात करोगे तो दो टर्म जरूर यूज़ करता है, greed एंड फियर, कि कभी greed ज़्यादा हो जाती है तो उसको फियर को स्टॉप करना चाहिए, फियरलेसनेस ज़्यादा हो जाती है तो greed को स्टॉप करना चाहिए, या व्हाटएवर जो भी है। And he says greed is good. दूसरी तरफ आप किसी भी व्यापारी, मैं जिस भी सर्कल में बैठता हूँ, जैसे मैंने आपको बताया तो ज़्यादातर लोग व्यापारी करते हैं, तो अगर उनसे भी बोलोगे तो वो यही बोलेंगे कि यस, बिना greed के या बिना लोभ के व्यापार कैसे हो सकता है, यह तो व्यापार को बढ़ाने की सबसे बड़ी ज़रूरत है। ऐसे ही दूसरी तरफ हम बचपन से सुनते आते हैं, जो हमें घर के सब बड़े या समाज जो बताता वो ये कहता है लालच बुरी बला है। उस वो जो स्टोरी सुनाएंगे, ग्रीडी डॉग की स्टोरी सुनाएंगे, वो मैंने कहीं कवर भी की थी। तो तरह तरह से ये बताया जाता है कि greed इज बैड, लालच बुरी बला। तो मेरा ये कहना है कि एक तरफ अगर आप देखो तो एक अंग्रेजी कहावत है which says that profit is not a dirty word. तो उसका बेसिक मीनिंग ये है कि लाभ इज गुड बट लोभ इज बैड। ये बहुत लाइन इंपॉर्टेंट है कि लाभ इज गुड, लोभ इज बैड। एक पंचतंत्र की कहानी है जिससे थोड़ा और क्लियर करने की कोशिश करता हूं कि एक आदमी के पास एक ऐसी मुर्गी थी जो सोने का अंडा देती थी, सबने सुनी होगी कहानी, और रोज एक अंडा देती थी सोने का। एक दिन उस आदमी को लगता है कि क्यों ना मैं अगर इस मुर्गी को काट दूं तो सारे अंडे एक साथ निकाल लूं। और कहानी कहती है कि वो मुर्गी को काट देता, मार देता। अब यह कहने की बात है कि उसने मुर्गी काट दी। इस बात को स्टीवन कवी ने अपनी एग्जाम्पल के तौर के ऊपर बहुत अच्छे से इस्तेमाल करके एक अलग डायमेंशन दी, जिसमें वो कहता है कि दरअसल देखा जाए तो उसने कोई मुर्गी कोई काटेगा नहीं, कोई भी क्यों काटेगा। इन ए वे बातचीत यह है कि उसने मुर्गी की देखभाल नहीं की। मतलब मुर्गी है, सोने का अंडा देती है, रोज देती है, लेकिन उसने उसकी देखभाल नहीं की और धीरे धीरे देखभाल ना करने की वजह से मुर्गी कमज़ोर हो गई और धीरे धीरे एक स्टेज ऐसी आई कि कमज़ोर होके वो मर गई। दरअसल बस एग्जैक्टली यही लोभ के चक्कर में भी बिल्कुल ऐसा का ऐसा ही होता है कि हम इतने ज़्यादा उसके पीछे भागने के अंदर बिजी हो जाते हैं या हमारा फोकस उसके ऊपर इतना चला जाता है कि ये भी चाहिए वो भी चाहिए, सब चीज़ों को चाहिए वाला जो भाव है उसके पीछे इतने दीवाने हो जाते हैं, पागल हो जाते हैं, अंधे हो जाते हैं कि उसके चक्कर में हो ना हो अक्सर सौ लोग उठा के देखोगे जो लोभ के पीछे भाग रहे हैं वो अपने शरीर और सेहत का भूल जाते हैं और अंत में उसका नुकसान कर बैठते हैं। तभी वो अंग्रेजी कहावत बनी कि हेल्थ इज वेल्थ. या रिश्तों का नुकसान कर बैठते हैं कि रिश्ते निगलेक्ट हो जाते हैं उस बीच में, मानसिक स्थिति जो है बिगड़ जाती है, बहुत कुछ हो जाता है उस चक्कर के अंदर। पहले दवाइयों से शुरू करते हैं कि खाना जो है रूखा सूखा खाते हैं, अक्सर देखो ये अमीरों के साथ ये दिक्कत होती है, और मानसिक तनाव के चलते चलते बाद में रिश्ते, शरीर और जो है वो मन की शांति सबकी आहुति चढ़ा देते हैं लोभ के चक्कर में। लोभ दरअसल एक मांगने का भाव है और आपको लेके डूबता है, दिखता बहुत खूबसूरत है। और अब अगर हम इसे कम करते चले जाएं कि लोभ को धीरे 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 इसकी जो ऑन ए स्केल ऑफ टेन से नाइन की तरफ चलते जाएं, फिर एट सेवन जो भी धीरे धीरे करके ज़ीरो की तरफ जाएं, तो जो स्थिति पहुंचती है उसे संतोष का भाव कहते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है, बहुत ही खूबसूरत वर्ड है। ये संतोष भाव ऐसा नहीं है जो सुस्त भाव है कि जिसके अंदर बैठे हुए हैं। संतोष भाव ऐसा भाव है जिसके अंदर आपको जो कुछ भी है आप उससे संतुष्ट हो। और अगर आपके पास जो कुछ अगर फालतू है, अगर आपके सामने कोई आ जाए तो आपके हाथ देने के लिए उठ जाते हैं रादर देन की लेने के लिए उठ जाए। कुछ भी नहीं चाहिए, देने का भाव आ जाता, यानी राजा वाला भाव आ जाता, भिखारी वाला भाव चला जाता। तो अब इसके परफेक्ट एग्जाम्पल के तौर के ऊपर अगर आप ये देखो तो दुनिया के जो दो सबसे अमीर आदमी है ना, उनके एग्जाम्पल से मैं समझाना चाहूँगा कि जो है कि कैसे देने के लेने के भाव से देने के भाव में कन्वर्ट हुए प्रैक्टिकली देखते हुए। मे बी रॉबिन शर्मा की एक बुक है the monk who sold his Ferrari, उस बुक का भी थीम बेसिकली यही है कि उसका जो मेन कैरेक्टर है वो पहले वकालत करता है और वकालत करते हुए इतना डूब जाता है अपने नाम और शोहरत और पैसा कमाने के चक्कर में कि एक दिन कोर्ट रूम में खड़ा होता है और गिर जाता है। देन ही रियलाइज्ड कि ये तो गड़बड़ थी, तो वो दूसरी एक्सट्रीम पे चला जाता है, वो बेच देता है अपनी फरारी और मॉन्क बन जाता है। तो बेसिकली ऐसा ही होता है। जबकि मेरा जो कहने का मतलब है, जो मैं आपको कहने की कोशिश कर रहा हूँ वो ये है कि prosperity के पीछे भागते हुए आपको peace of mind नहीं खोना, इसका एक बैलेंस चाहिए। अक्सर ऐसा होता है कि आप prosperity के पीछे भागते हो और peace of mind खो देते हो। जो एग्जाम्पल मैं दो लोगों का देना चाहता हूँ वो Bill Gates and Warren Buffett हैं। दोनों दुनिया के सबसे अमीर आदमियों में से हैं। तो एक टाइम में उन्होंने अपनी पूरी ताकत लगा के एक वेल्थ जनरेट करने के लिए पूरा ताकत झोंक दी, और अब दोनों ही इस वक्त क्या है कि सबसे बड़े दानी भी इस दुनिया के वो दोनों ही हैं। या अब लेटली एग्जांपल अगर जैसे मैं आपको कह रहा हूँ prosperity और peace of mind के बीच में एक बैलेंस होना चाहिए, तो उसका बिल्कुल लेटेस्ट एग्जांपल जो कल का सुशांत सिंह राजपूत की जो सुसाइड कमिट करना, देखा जाए तो एक पोस्टर बॉय है इस जनरेशन का, जो पोस्टर बॉय आमिर खान की थ्री इडियट्स के बाद आया कि फॉलो योर पैशन, तो उस फॉलो योर पैशन के अंदर he followed his passion. He was a engineer, he was studying engineering, Delhi college of engineering के फाइनल ईयर में था, जिसको ड्रॉप करके और वो एक्टिंग के अपने पैशन के पीछे गया। और एक्टिंग के पैशन के अंदर भी जो उसका करियर ग्राफ जो आया टीवी से होते हुए, तो उसका हिट ही हिट आया, विच मीन्स आखिरी फिल्म भी उसकी छिछोरे भी हिट थी। लेकिन ये सीधा सीधा एक ही चीज़ बताता है, न्यूज़ को देखो, मीडिया को देखो, कि वो क्लिनिकल डिप्रेशन में था। तो what is, what does it mean clinical depression? Basically ये कि आपकी मनोस्थिति में अशांति इतनी ज़्यादा, हताशा इतनी ज़्यादा है कि आपके पास सब कुछ होने के बावजूद, बाहर की दुनिया का सब कुछ prosperity के होने के बावजूद आपको जीने का कोई मकसद नज़र नहीं आता। जो मैं ये इमोशनल emotions के ऊपर जो कुछ भी आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ वो अलग-अलग emotions हो सकते हैं, किसी का कोई डोमिनेटिंग, लेकिन बेसिकली आपकी क्वालिटी ऑफ life कैसी होगी ये उसको डिसाइड करते हैं। सो, uh, इसको यहाँ पे आज इतना ही बताते हैं। अगले भाग के अंदर, नेक्स्ट पार्ट के अंदर जो बचे हुए तीन emotions हैं उनको कवर करेंगे। आज इतना ही।